मुरली अमृत की धारा है धारा, जो देती दुखों से किनारा। मुरली अमृत की धारा है धारा, जो देती दुखों से किनारा। भूले जीवन में हो जाए शिव बाबा मुरली में समझाए। भूले जीवन में हो जाए शिव बाबा।
ओम शांति। आज की तारीख है 19-10-2024 के बाबा के साकार महावाक्य। मीठे बच्चे, सदा खुशी में रहो तो याद की यात्रा सहज हो जाएगी। याद से ही 21 जन्मों के लिए पुण्य आत्मा बनेंगे। बाबा ने प्रश्न पूछा, तुम्हारे सबसे अच्छे सर्वेंट व गुलाम कौन हैं? बाबा ने उत्तर दिया, नेचुरल कैलिमिटीज व साइंस की इन्वेंशन जिससे सारे विश्व का कीचड़ा साफ होता है, यह तुम्हारे सबसे अच्छे सर्वेंट व गुलाम हैं जो सफाई में मददगार बनते हैं। सारी प्रकृति तुम्हारे अधिकार में रहती है। ओम शांति। मीठे मीठे रूहानी बच्चे क्या कर रहे हैं? युद्ध के मैदान में खड़े हैं। खड़े तो नहीं, तुम तो बैठे हो ना। तुम्हारी सेना कैसी अच्छी है, इसको कहा जाता है रूहानी बाप की रूहानी सेना। रूहानी बाप के साथ योग लगाकर रावण पर जीत पाने का कितना सहज पुरुषार्थ कराते हैं। तुमको कहा जाता है गुप्त वारियस, गुप्त महावीर। पांच विकारों पर तुम विजय पाते हो, उसमें भी पहले है देह अभिमान। बाप विश्व पर जीत पाने व विश्व में शांति स्थापन करने के लिए कितनी सहज युक्ति बताते हैं। तुम बच्चों बिगर और कोई नहीं जानते। तुम विश्व में शांति का राज्य स्थापन कर रहे हो। वहां अशांति, दुख, रोग का नाम निशान नहीं होता, यानी कि सतयुग में। यह पढ़ाई तुमको नई दुनिया का मालिक बनाती है। बाप कहते हैं, मीठे मीठे बच्चों, काम पर जीत पाने से तुम 21 जन्मों के लिए जगत जीत बनते हो। यह तो बहुत सहज है। तुम हो शिव बाबा की रूहानी सेना। राम की बात नहीं, कृष्ण की भी बात नहीं है। राम कहा जाता है परम पिता परमात्मा को। बाकी वह जो राम की सेना आदि दिखाते हैं वह सब है रॉन्ग। गाया भी जाता है ज्ञान सूर्य प्रगटा, अज्ञान अंधेर विनाश। कलयुग घोर अंधियारा है, कितना लड़ाई झगड़ा मारा मारी है। सतयुग में यह होती नहीं। तुम अपना राज्य देखो कैसे स्थापन करते हो। कोई भी हाथ पांव इसमें नहीं चलाते हो। इसमें देह का भान तोड़ना है। घर में रहते हो तो भी पहले यह याद करो, हम आत्मा हैं, देह नहीं। तुम आत्माएं ही चौरासी जन्म भोगती हैं। अभी तुम्हारा यह अंतिम जन्म है। पुरानी दुनिया खत्म होनी है। इसको कहा जाता है पुरुषोत्तम संगम युग का लीप युग। चोटी छोटी होती है ना, ब्राह्मणों की चोटी मशहूर है। बाप कितना सहज समझाते हैं। तुम हर पाँच छह वर्ष के बाद आकर बाप से यह पढ़ते हो, राजाई प्राप्त करने के लिए एम ऑब्जेक्ट भी सामने है। शिव बाबा से हमको यह बनना है। हाँ बच्चों क्यों नहीं? बाबा कहते हैं हाँ बच्चों क्यों नहीं। सिर्फ देह अभिमान छोड़ अपने को आत्मा समझ मुझ बाप को याद करो। बाबा कह रहे हैं तुम्हें बनना है, मैं बनाऊंगा भी तुम्हें, लेकिन तुम पहले अपने आप को आत्मा क्लियर करो कि मैं शरीर नहीं सिर्फ आत्मा हूं। उस याद से पाप कट जाएंगे। तो पाप कट जाए। तुम जानते हो इस जन्म में पावन बनने से हम इक्कीस जन्म पुण्य आत्मा बनते हैं, फिर उतराई शुरू होती है। यह भी जानते हो हमारा ही चौरासी का चक्कर है, सारी दुनिया तो नहीं आएगी। चौरासी के चक्कर वाले और इस धर्म वाले ही आएंगे। सत्युग और त्रेता बाप ही स्थापन करते हैं जो अब कर रहे हैं। फिर द्वापर कलयुग रावण की स्थापना है। रावण का चित्र भी है ना, ऊपर में गधे का शीश है, विकारी टुट्टू बन जाते हैं। तुम समझते भी हो हम क्या थे, यह है ही पाप आत्माओं की दुनिया। बाबा कह रहे हैं रावण का चित्र भी है ना, ऊपर में गधे का शीश है, विकारी ये टट्टू बन जाते हैं। तुम समझते भी हो हम क्या थे, यह है ही पाप आत्माओं की दुनिया। पाप आत्माओं की दुनिया में करोड़ों आदमी हैं, पुण्य आत्माओं की दुनिया में होते हैं नौ लाख शुरू में। तुम अभी सारे विश्व के मालिक बनते हो। यह लक्ष्मी नारायण विश्व के मालिक थे ना। स्वर्ग की बात चाहिए तो जरूर बाप ही देंगे। बाप कहते हैं मैं तुमको विश्व की बादशाही देने आया हूँ। अब पावन जरूर बनना पड़े, सो भी यह अंतिम जन्म मृत्यु लोक का पवित्र बनो। इस पुरानी दुनिया का विनाश सामने तैयार है। बॉम्ब्स आदि सब ऐसे तैयार कर रहे हैं जो वहां घर बैठे खलास कर देंगे। कहते भी हैं घर बैठे पुरानी दुनिया का विनाश कर देंगे। यह बॉम्ब्स आदि घर बैठे ऐसे छोड़ेंगे जो सारी दुनिया को खत्म करेंगे। तुम बच्चे घर बैठे योग बल से विश्व के मालिक बन जाते हो। तुम शांति स्थापन कर रहे हो योग बल से। यह साइंस बल से सारी दुनिया खलास कर देंगे। वह तुम्हारे सर्वेंट हैं, तुम्हारी सर्विस कर रहे हैं, पुरानी दुनिया खत्म कर देते हैं। नेचुरल कैलिमिटीज आदि ये सब तुम्हारे गुलाम बनते हैं। सारी प्रकृति तुम्हारी गुलाम बन जाती है। सिर्फ तुम बाप से योग लगाते हो तो तुम बच्चों के अंदर में बड़ी खुशी होनी चाहिए। ऐसे बिलीव्ड बाप को तो कितना याद करना चाहिए। यही भारत पूरा शिवालय था। सतयुग में संपूर्ण निर्विकारी, यहाँ है विकारी। अभी तुमको स्मृति आई है बरोबर। बाप ने हमें कहा है हियर नो इवल, गंदी बातें मत सुनो, मुख से बोलो भी नहीं। बाप समझाते हैं तुम कितने डर्टी बन गए हो। तुम्हारे पास तो अच्छा धन था, तुम स्वर्ग के मालिक थे। अभी तुम स्वर्ग के बदले नरक के मालिक बन पड़े हो। यह भी ड्रामा बना हुआ है। हर पांच या वर्ष बाद तुम बच्चों को हम रौरव नरक से निकाल स्वर्ग में ले जाता हूँ। रूहानी बच्चे क्या तुम मेरी बात नहीं मानेंगे? बाप पूछ रहे हैं हम बच्चों को कि क्या तुम मेरी बात नहीं मानोगे? परमात्मा कहते हैं तुम पवित्र दुनिया का मालिक बनो तो क्या नहीं बनेंगे? पूछ रहे हैं बाबा। विनाश तो जरूर होगा। इस योग बल से ही तुम्हारे जन्म जन्मांतर के पाप कटेंगे। बाकी जन्म जन्मांतर के पाप कटने में टाइम लगता है। बच्चे शुरू से आए हुए हैं, दस परसेंट भी योग नहीं लगता है, इसलिए पाप कटते नहीं हैं। नए नए बच्चे झट योगी बन जाते हैं तो पाप कट जाते हैं और सर्विस करने लग पड़ते हैं। तुम बच्चे समझते हो अब हमको वापस जाना है।
बाप आया हुआ है ले जाने। पाप आत्माएं तो शांति धाम सुख धाम में जा ना सके, वह तो रहती हैं दुख धाम में। इसलिए अब बाप कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे पाप भस्म हो जाएं। अरे बच्चे, गुलगुल यानी कि फूल बन जाओ, देवी कुल को कलंक नहीं लगाओ। तुम विकारी बनने के कारण कितने दुखी हो गए हैं। यह भी ड्रामा का खेल बना हुआ है। इन पांच विकारों ने तुम्हें विकार बना दिया। बाबा कहते हैं तुम मेरी याद में रहो, योग लगाओ और पावन बनो। पवित्र नहीं बनेंगे तो पवित्र दुनिया स्वर्ग में नहीं आएंगे। ये भी बाबा ने क्लियर कर दिया कि अगर आप पवित्र नहीं बनेंगे तो वहाँ आएंगे भी नहीं। भारत स्वर्ग था, कृष्णपुरी में था, अभी नरकवासी है। तो तुम बच्चों को तो खुशी से विकारों को छोड़ना चाहिए। विष पीना फट से छोड़ना है। विष पीते पीते तुम वैकुंठ में थोड़ी ही जा सकेंगे। अभी यह बनने के लिए तुमको पवित्र बनना है। तुम समझा सकते हो इन्होंने यह रजाई कैसे प्राप्त की है, यानी कि ब्रह्मा बाबा ने राजयोग से। यह पढ़ाई है ना, जैसे बैरिस्ट्री योग सर्जन योग होता है, सर्जन से योग तो सर्जन बनेंगे। यह फिर है भगवानुवाच। रथ में कैसे प्रवेश करते हैं, कहते हैं बहुत जन्मों के अंत में मैं इनमें बैठ तुम बच्चों को नॉलेज देता हूँ। ब्रह्मा बाबा के जानता हूँ यह विश्व के मालिक पवित्र थे, अब पतित कंगाल बने हैं। फिर पहले नंबर में यह जाएंगे, इसमें ही प्रवेश कर तुम बच्चों को नॉलेज देते हैं। बेहद का बाप कहते हैं बच्चे पवित्र बनो तो तुम सदा सुखी बनेंगे। सतयुग है अमरलोक, द्वापर कलयुग है मृत्यु लोक। कितना अच्छी रीति बच्चों को समझाते हैं। यहाँ देही अभिमानी बनते हैं, फिर देह अभिमान में आकर माया से हार खा लेते हैं। माया की एक ही तोप ऐसी लगती है जो एकदम गटर में गिर पड़ते हैं। बाप कहते हैं यह गटर है, यह कोई सुख थोड़ी है, स्वर्ग तो फिर क्या। इन देवताओं की रहनी करनी देखो कैसी है, नाम ही है स्वर्ग। तुमको स्वर्ग का मालिक बनाते हैं, फिर भी कहते हैं हम विष जरूर पिएंगे। बाबा कहते हैं तुमको स्वर्ग में ले जाता हूँ, वहाँ का मालिक भी बना देता हूँ, फिर भी तुम कहते हो हम विष जरूर पिएंगे, क्योंकि देव वहाँ से निकलते ही नहीं हैं।
तो स्वर्ग में आ नहीं सकेंगे, सजा भी बहुत खाएंगे। तुम बच्चों की माया से युद्ध है। देह अभिमान में आकर बहुत छी-छी काम करते हैं, समझते हैं हमको कोई देखता थोड़ी है। क्रोध लोभ तो प्राइवेट नहीं होता, काम में प्राइवेसी चलती है। काला मुंह करते हैं, काला मुंह करते करते तुम गोरे से सांवरे बन गए तो सारी दुनिया तुम्हारे पिछाड़ी आ गई। ऐसी पतित दुनिया को बदलना जरूर है। आप कहते हैं तुमको शर्म नहीं आती है, एक जन्म के लिए पवित्र नहीं बनते हो। भगवानुवाच। काम महाशत्रु है। वास्तव में तुम स्वर्गवासी थे तो बड़े धनवान थे, बात मत पूछो। बच्चे कहते हैं बाबा हमारे शहर में चलो, क्या कांटों के जंगल में बंदरों को देखने चलूं। बाबा कहते हैं तुम कांटों के जंगल में बैठे हो, तुम्हें क्या देखूं। तुम बच्चों को ड्रामा अनुसार सर्विस करनी ही है। गाया जाता है फादर शोज सन, बच्चों को ही जाकर सब कल्याण करना है। बाप बच्चों को समझाते हैं यह भूलो मत, हम युद्ध के मैदान में हैं, तुम्हारी युद्ध है पांच विकारों से। यह ज्ञान मार्ग बिल्कुल अलग है। बाप कहते हैं मैं तुमको स्वर्ग का मालिक बनाता हूँ 21 जन्मों के लिए, फिर तुमको नरकवासी कौन बनाते हैं? रावण। फर्क तो देखते हो ना, जन्म जन्मांतर तुमने भक्ति मार्ग में गुरु किए, मिला कुछ भी नहीं। सही बात। इनको कहा जाता है सतगुरु। परमात्मा है जो वो सब गुरुओं का गुरु है, सतगुरु है। वही सतगुरु, यही सतगुरु सदगति कराने वाला है और कोई नहीं करा सकता। सिख लोग कहते हैं ना सतगुरु अकाल मूर्त, उनको कभी कोई काल खाता नहीं। सही बात है। वह सतगुरु तो कालों का काल है। बाप कहते हैं मैं तुम सब बच्चों को काल के पंजे से छुड़ाने आया हूँ। सतयुग में फिर काल आता ही नहीं है। उनको अमरलोक कहा जाता है। अभी तुम श्रीमत पर अमरलोक सतयुग के मालिक बन रहे हो। तुम्हारी लड़ाई देखो कैसी है। सारी दुनिया एक दो में लड़ती झगड़ती रहती है। तुम्हारी फिर है रावण पांच विकारों के साथ युद्ध, उन पर जीत पाते हो। यह है अंतिम जन्म।
बाप कहते हैं मैं गरीब निवाज हूँ, यहाँ आते ही गरीब हैं। साहूकारों की तो तकदीर में ही नहीं है, धन के नशे में ही मगरूर रहते हैं। ये सब खत्म हो जाने वाला है, बाकी थोड़ा समय है। ड्रामा के प्लान है ना, यह इतने बम्स आदि बनाए हैं, वह काम में जरूर लाने हैं। पहले तो लड़ाई बाणों से, तलवारों से, बंदूकों आदि से चलती थी। अभी तो बम्स ऐसी चीज निकली है जो घर बैठे ही खलास कर देंगे। यह चीजें कोई रखने के लिए थोड़ी बनाई है, कहाँ तक रखेंगे। बाप आए हैं तो विनाश भी जरूर होना है। ड्रामा का चक्कर फिरता रहता है। तुम्हारी राजाई जरूर स्थापना होनी है। यह लक्ष्मी नारायण कभी लड़ाई नहीं करते हैं, मतलब शास्त्रों में दिखाया है असुरों और देवताओं की लड़ाई हुई, परंतु वह सतयुग के, वह असुर कलयुग के, दोनों मिलेंगे कैसे जो लड़ाई होगी। अभी तुम समझते हो हम पांच विकारों से युद्ध कर रहे हैं, इन पर जीत पाकर संपूर्ण निर्विकारी बन निर्विकारी दुनिया के मालिक बन जाएंगे। उठते बैठते बाप को याद करना है, देवी गुण धारण करने हैं। यह बना बनाया ड्रामा है, कोई कोई के नसीब में ही नहीं है। योग बल हो तब ही विक्रम विनाश हो, संपूर्ण बने तब तो संपूर्ण दुनिया में आ सके। बाप भी शंख ध्वनि करते रहते हैं, उन्होंने फिर भक्ति मार्ग में शंख व तुतारी आदि बैठ बनाई है। बाप तो इस मुख द्वारा समझाते हैं, यह पढ़ाई है राजयोग की, बहुत सहज पढ़ाई है। बाप को याद करो और रजाई को याद करो, बेहद के बाप को पहचानो और राजाई लो। इस दुनिया को भूल जाओ, तुम बेहद के सन्यासी हो। जानते हो पुरानी दुनिया सारी खत्म होनी है। इन लक्ष्मी नारायण के राज्य में सिर्फ भारत ही था। अच्छा, मीठे मीठे सिकरा दे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को श्रद्धा भरी प्रेम भरी नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा इस मीठी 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 मुरली के लिए। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर एक, अपने देवी कुल को कलंक नहीं लगाना है, गुलगुल बनना है। अनेक आत्माओं के कल्याण की सर्विस कर बाप का शो करना है। नंबर दो, संपूर्ण निर्विकारी बनने के लिए गंदी बातें ना तो सुननी है ना मुख से बोलनी है। Hear no evil, talk no evil.
देह अभिमान के वश हो कोई छीछी काम नहीं करने हैं। वरदान सतगुरु परमपिता परमात्मा जी का मन मना भव के मंत्र द्वारा मन के बंधन से छूटने वाले निर्बंधन ट्रस्टी भव। कोई भी बंधन पिंजरा है, पिंजरे की मैना अब निर्बंधन उड़ता पंछी बन गई। अगर कोई तन का बंधन भी है तो भी मन उड़ता पंछी है, क्योंकि मन मना भव होने से मन के बंधन छूट जाते हैं। प्रवृत्ति को संभालने का भी बंधन नहीं, ट्रस्टी होकर संभालने वाले सदा निर्बंधन रहते हैं। गृहस्थी माना बोझ, बोझ वाला कभी उड़ नहीं सकता, लेकिन ट्रस्टी है तो निर्बंधन है और उड़ती कला से सेकंड में स्वीट होम पहुंच सकते हैं। स्लोगन, उदासी को अपनी दासी बना दो, उसे चेहरे पर आने ना दो। उदासी को अपनी दासी बना दो, उसे चेहरे पर आने ना दो। ओम शांति।